तो फ्रेंड्स, अगर आप भी अमेज़न ऐप से कोई भी सामान को ऑर्डर किए हुए हैं और वो जो सामान है शिफ्ट हो गया है या फिर दोस्तों डिस्पाच हो गया है और फिर आप उस सामान को ना आप cancel करना चाहते हैं और cancel करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है यहाँ पे, तो आप ऑर्डर किए हुए सामान को cancel कैसे कीजिएगा वो बात मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से और बारीकी से देखना है। तो अब चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने फ़ोन में ना अमेज़न ऐप को ना ओपन करना होगा। जैसे ही आप अमेज़न ऐप को ओपन कीजिएगा, then आपको सबसे नीचे में ना यहाँ पे आपको मेनू का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस वाले मेनू वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आएगा। आप ऑर्डर वाले सेक्शन पे चले जाइएगा। ऑर्डर वाले सेक्शन पे जाने का दोस्तों आप अमेज़न ऐप से जितना भी सामान ऑर्डर किए हुए ना उस सभी सामान का ना लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों हम एक सामान को ना यहाँ पे हम ऑर्डर किए हुए हैं जिसको हम यहाँ पे ओपन करते हैं। तो गाइस, बहुत सारे सामान हम यहाँ पे ऑर्डर किए हुए हैं जिनमें से हम एक सामान को हम यहाँ पे ओपन किए हैं। तो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं जो सामान हम ऑर्डर किए हुए हैं वो सामान ना दोस्तों यहाँ पे शिफ्ट हो चुका है। ठीक है, अब दोस्तों ये कुछ ही दिन के बाद मेरे हाथ में ये सामान आ जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप इस सामान के नीचे में आते हैं तो बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। वहीं दोस्तों हम इस ऑप्शन को अगर इस तरह से स्लाइड करते हैं ना तो इस, इस सामान को cancel करने का यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, रिक्वेस्ट cancel. तो यहाँ पे हम इस सामान को ना यहाँ से cancel कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वही हम बैक करते हैं और दोस्तों ये सामान हम ऑर्डर किए इस सामान पे जाते हैं तो यहाँ पे ना दोस्तों ये जो सामान हम ऑर्डर किए ये सामान शिफ्ट हो चुका है और इस सामान के नीचे में दोस्तों cancel करने का कोई ऑप्शन नहीं दे रहा है, आप देख सकते हैं। तो गाइस, अगर आपके भी साथ इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, जो सामान आप ऑर्डर किए हुए हैं और ऑर्डर कर दिए हुए वो सामान शिफ्ट हो गया है, या दोस्तों वो सामान ना यहाँ पे ना आउट ऑफ डिलीवरी हो चुका है और उस सामान को आप नहीं चाहते कि हम ले, उस सामान को आप cancel करना चाहते हैं, तो उस सामान को cancel करने का ना दो यहाँ पे ना ऑप्शन आता है। तो सबसे पहला ऑप्शन ना दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए, अगर यहाँ पे cancel करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है ना तो आपको टेंशन नहीं लेना है। अब आपको क्या करना है, नीचे में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेनू का एक ऑप्शन बना हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ना दोस्तों आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको नीचे की ओर स्लाइड कर देना है। तो यहाँ पे ना दोस्तों आपको कस्टमर सर्विस का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको क्या करना है, इसी कस्टमर सर्विस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे जो भी सामान आप ऑर्डर किए वो सामान आएगा और नीचे में इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो आपको नीचे की ओर स्लाइड करना है और नीचे की ओर स्लाइड करना है दोस्तों यहाँ पे ना दो ऑप्शन आता है, चैट विथ अस या टॉक और टू अस। तो हम क्या करेंगे, इस ऑप्शन को हम क्लिक करेंगे।
इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे। ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब इनमें से जो भी सामान आप ऑर्डर किए हुए उसको cancel करना चाहते हैं उस सामान को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। सामान सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं cancel और रिटर्न आइटम। तो गाइस यहाँ पे अब आपको क्या करना होगा, ये जो cancel और रिटर्न इन आइटम लिखा हुआ है जिस पे क्लिक करके आपको इस सामान को ना cancel करना होगा। लेकिन यहाँ पे ना दोस्तों अगर आप इस पे क्लिक करते हैं cancel इन यहाँ पे इस सामान को, तो यहाँ पे ना दोस्तों आप किस कारण के लिए इस सामान को यहाँ पे cancel कर रहे हो वो रीज़न पूछ रहा है। तो अब आपको यहाँ पे कोई भी सामान का रीज़न आपको सिलेक्ट कर लेना होगा और then यहाँ पे ना दोस्तों आपको कस्टमर केयर से बात करके इस सामान को cancel करना होगा, ठीक है। तो वो आपका कस्टमर केयर से चैट से भी बात कर सकते हो, वो भी ऑप्शन था, या दोस्तों इसको आप ऑनलाइन भी बात करके cancel कर सकते हैं। तो ये तो पहला तरीका था इस तरह से cancel करने का। अब मैं आपको दूसरा और सबसे आसान तरीका बताता हूँ। देखिए जो भी सामान आप ऑर्डर कर दिए हुए हैं और वो जो सामान है ना आपके घर तक आने वाला है, ठीक है, शिफ्ट हो चुका है, साथ साथ दोस्तों वो आउट ऑफ डिलीवरी हो चुका है, तो उस सामान को आप आने दीजिए घर तक। जब वो सामान आपके घर तक आ जाएगा तो आप जो नंबर दिए हुए हैं उस नंबर पे कॉल करेगा डिलीवर बॉय और वो बताएगा कि आपका सामान आ चुका है, आप कहाँ पे रिसीव करना चाहते हैं। तो आप फ़ोन पर भी उसको बोल सकते हैं कि हमें ये सामान नहीं चाहिए, cancel कर दीजिए, तो वो सामान वहाँ से भी वो cancel कर देगा। या दोस्तों वो जब सामान आपको देने आएगा घर पे तो तब जा, जा करके आप उसको बोल दीजिए ये सामान हमको नहीं चाहिए, cancel कर दीजिए, तब भी वो cancel कर देगा। तो इस तरीक़ा से आप दोस्तों जो भी सामान आप अमेज़न से ऑर्डर किए हुए हैं और वो ऑर्डर किए हुए सामान शिफ्ट हो गया है या फिर डिस्पैच हो गया है और आप उस सामान को cancel करना चाहते हैं, तो इस तरीक़ा से आप उस किए हुए सामान को cancel कर सकते हैं, ऑर्डर किए हुए सामान को। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा।